उधारण 4 1.4 मीटर लंबा एक प्रिक्षक एक मिनार से 25.6 मीटर की दूरी पर है उसकी आँखों से मिनार के शिखर का उन्यन कोण 45 अंश है मिनार की उचाई बताईए हल यहाँ 20 मिनार है A.E. प्रिक्षक है और कोण C.E.D. उन्यन कोण है तथा A.B. बराबर E.D. बराबर 25.6 मीटर A.E. बराबर D.B. बराबर 1.4 मीटर समकोण समकोण त्रिभुज C.D.E. में 10 पे तालीस अंश बराबर 10 थीटा का मान होता है लंबटा अधार तो हमारे पास लंब है D.C. और अधार है E.D. तो 10 पे तालीस का मान होता है एक बराबर D.C. की स्थान पर D.C. और E.D. हमारे पास है 25.6 मीटर तीरिया कुड़ा करेंगे तो D.C. का मान जो हो गया वो हो गया 25.6 मीटर अता मिनार की उचाई बराबर B.D. धन दी.C. है B.D. का मान हमारे पास है 1.4 जो की प्रेक्षक की लंबाई है और D.C. जो है हमारा 25.6 मीटर हमने ग्याद किया इसका योग जो है 1.4 मीटर और 25.6 मीटर का योग 27 मीटर होता है तो इस तरह से हमने ग्याद किया कि मिनार की उचाई 27 मीटर है तो यह ही सुधारण का हल होगा नोट यदि प्रेक्षक की उचाई ना दी गई हो तो प्रेक्षक को एक बिंदू मान लिया जाता है फरीदा के घर के बाहर एक जंडा लगा हुआ है देखिए आकरिती 10 फरीदा इस जंडे के डंडे की लंबाई ग्याद करना चाहती है क्या जंडे को बिना निकाले डंडे की लंबाई का पता लगा सकते हैं आईए देखें